Hello family, finally कल रात को मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ Bheed Movie को देखने का। सुबह से लेकर शाम तक कोई शो ही नहीं हो रहा था क्योंकि ऑडियंस ही नहीं हो रही थी उतनी, और रात के शो में भी आप यकीन नहीं करोगे पूरे थिएटर में मैं अकेला था। Thank you so much P V R वालों को कि उन्होंने शो किया। ऐसी सिचुएशन देख के मेरे को सवाल हुआ था कि क्या फिल्म सच में इतनी बुरी होगी कि लोग थिएटर तक भी नहीं आ रहे। तो करते हैं सीधी बात कि फिल्म आखिर कैसी थी। सबसे पहली यूनिक बात तो यह है कि ये पूरी फिल्म ब्लैक एंड व्हाइट थी। शुरुआत में नंदू की वो फूफू वाली एड भी ब्लैक एंड व्हाइट में ही आएगी। एंड फिल्म देखने के बाद I am also fully convinced कि अच्छा हुआ कि ये फिल्म ब्लैक एंड व्हाइट में रखी गई, कलरफुल होती तो इतना इंपैक्ट नहीं पड़ता। मूवी का प्लॉट तो आपको पता ही है कि कोरोना की वजह से पूरे देश के अंदर कंप्लीट लॉकडाउन हो गया था। हर कोई अपने अपने घर जाना चाहता था। पैसे वालों ने जैसे तैसे करके अपना अपना इंतजाम कर लिया था, लेकिन एक बड़ा वर्ग जिसमें गरीब मजदूर, दिहाड़ी पर काम करने वाले लोग, वॉचमैन, ड्राइवर्स, ऐसे लोग जो छोटे गांव से काम करने के लिए शहरों में आए थे। एक दिन इनको पता चला कि यार जिस शहरों की हम रखवाली करते हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाते हैं, वहां पर हमारा कोई घर ही नहीं है। अरे घर छोड़ो, हमको कोई रखने वाला भी नहीं है वहां पर। अब ऐसे लोग एकदम से अपने घर पर कैसे चले जाए, अपने गांव कैसे चले जाए, क्योंकि ऐसा कोई बड़ा इंतजाम ही नहीं था। ना ना इसमें किसी की गलती नहीं है, लेकिन ये हालात हुए थे, ये तो फैक्ट है। तो ऐसे हालातों में इन लोगों ने चलना शुरू कर दिया। दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद, बीस दिन बाद, एक महीने बाद, लेकिन पहुंचेंगे तो सही अपने घर। और फिर जो भयानक हालात पैदा हुए उसका एक अंश इस फिल्म के अंदर दिखाया गया है। फिल्म के अंदर किसी की गलती निकालने की या फिर किसी की तारीफ करने की कोशिश नहीं की गई है। जो भी हालात खड़े हुए थे, अच्छे बुरे जैसे भी थे, उसको हर एक एंगल से दिखाया गया है। एक किस्से के जरिए उस टाइम के सभी सिनेरियोज को दिखाने की कोशिश की गई है, जैसे कि व्हाट्सएप पर घूम रहे फेक न्यूज, फेसबुक पर घूम रहे फेक न्यूज, हाँ फेकबुक ही नाम दिया गया है। और ऐसे हालातों में भी जात पात की लड़ाई, ऊंच नीच के भेदभाव, डॉक्टर्स की हालत, पुलिस वालों की हालत, हॉस्पिटल्स की हालत और कोरोना का भयंकर डर, जिसमें किसी को समझ भी नहीं आ रहा था उस टाइम पर कि इसके सामने लड़ना कैसे है। और इस फिल्म का सेंटर पॉइंट यानी कि भीड़, जिसमें दूध पीते बच्चों से लेकर बुजुर्ग, अरे प्रेग्नेंट औरतें भी थी, उन लोगों ने जो सहा था इन हालातों के अंदर, वो दिखाया गया है इस फिल्म के अंदर। फिल्म के अंदर मेरे को लगा हर किरदार बिना बोले ये पूछ रहा है कि इसमें मेरी क्या गलती सर, और हालात ऐसे थे कि इसका जवाब किसी के पास नहीं था। परफॉर्मेंसेस सबके माइंड ब्लोइंग थे क्योंकि एक से एक तगड़े आर्टिस्ट कास्ट किए हैं। स्क्रीन प्ले एंगेजिंग है, डायरेक्शन स्ट्रांग है, डायलॉग्स के अंदर बड़े बड़े कटाक्ष किए गए हैं। ओवरऑल बात करें तो फिल्म मुझे पसंद आई। अब थिएटर में लोग नहीं जा रहे हैं ऐसी फिल्म को देखने के लिए, ये दुख की बात है, लेकिन फिल्म वर्थ वॉचिंग है, एक बार सबको जरूर से देखनी चाहिए। मैं देता हूं three point five out of five stars. अगर आपने भी देख लिया तो कमेंट करके जरूर से बताना कि आपको कैसी लगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। ये नया चैनल है, बहुत सारे व्यूअर्स हमारे ऐसे भी है जो jasstag पर से यहां पर आए हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि हमने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो प्लीज ये नया चैनल है, सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। See you soon in next video, bye, take care and जय हिंद।